शादी होने से पहले अनुश्का शर्मा ने इन पांच फिल्मों में जमकर किया था लिप लॉक विराट कोहली को अनुश्का शर्मा की यह पांच फिल्में बिलकुल पसंद नहीं है क्योंकि एक फिल्म में तो अनुश्का बेड सीन करती नजर आई इन पांच किरदारों में अनुश्का शर्मा ने ना सिर्फ लिप लॉक बल्कि इंटिमेट सीन की सारी हदें पार कर दी थी। इसलिए विराट कोहली को यह पांच फिल्में बिल्कुल पसंद नहीं है। चौथे और पांचवे नंबर की फिल्मों के सीन तो आपको भी शर्मसार कर सकते हैं। जिसके बाद आप भी कहेंगे एक पती के लिए अपने पतनी को किसी मर्द के साथ इस हाल में देखना बेहद ही मुश्किल होगा। फिर चाहे वह एक अभिनेत्री ही क्यों ना हो। पीके आमिर खान और अनुश्का शर्मा की फिल्म पीके ब्लॉक्बस्टर हिट फिल्मों में से एक है, जिसके गाने से लेकर कहानी तक दर्शकों को खूब पसंद आए। अनुश्का शर्मा की करियर की दूसरी फिल्म और अभिनेता रणवीर सिंह की डेब्यू यानि पहली फिल्म बैंड बाजा बारात ब्लॉक्बस्टर हिट फिल्मों में से एक है, जिसकी कहानी से लेकर गाने तक दर्शकों के जहन में अब तक उत्रे हुए हैं। हालां की की रणवीर सिंह ने अपनी पहली फिल्म में अनुश्का शर्मा के साथ लिप लॉक और बेड सीन देखकर दर्शकों को चौका दिया था। दूसरी तरफ पति विराट कोहली को अनुश्का शर्मा की यह फिल्म बिलकुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि इसमें अनुश्का शर्मा ने रणवीर सिंह के साथ कुछ ज्यादा ही इंटीमेट और लिप लॉक सीन देती हुई नजर आई है। अनुश्का शर्मा के सुपर हिट कैरियर की सुपर हिट फिल्मों में से एक एन एच देंस भी रही है, जो की अनुश्का शर्मा के प्रोडक्शन में ही तयार की गई थी। विराट कोहली को उनकी यह फिल्म बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अनुश्का शर्मा की करियर की सुपर हिट फिल्मों में से एक फिल्म दिल धड़कने दो भी रही है, जिसमें कई सारे टॉप कलाकार शामिल थे। अनुश्का शर्मा की हिट फिल्मों में से एक रही है, जिसमें अनुश्का शर्मा ने बार सिंगर का किरदार निभाया था। इस फिल्म में अनुश्का शर्मा के अपोजिट अभिनेता रणबीर कपूर थे। अनुशका शर्मा ने फिल्म में रणबीर कपूर के साथ कई सारे लिप लॉक सीन दिये थे, जिसकी वजह से ये फिल्म के सीन कई बार रिपीटेडली सोशल मीडिया पर देखे गए हैं, और इसी वजह से विराट कोहली को अनुशका शर्मा की ये फिल्म बिलकुल भी पसंद नहीं है.